पेट दरदिया पेट में एठन होना एक आम समस्या है, जो लगभग हर किसी को कभी न कभी हुई ही होगी, या अभी भी होती होगी, इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे अपच, सीने में जलन, कर्ब्स, आदी, आयुर्वेथ के अनुसार बधजमी मूल रूप से खाने से सम्मन होती है, आम तोर पर अपच में कोई गंभीर जटिलताएं नहीं होती है, फिर भी यह आपके जीवन की गुनवत्ता को प्रभावित कर सकती है, इसके कारण आप असहद महसूस करते हैं, और कम खाते हैं, अपच के कारण आपका ओफिस या विधाले जाना भी कभी-कभी मु पचने के दो घंटे बाद उससे थोड़ी राहत महसूस हो सकती है, पेट द्वारा भोजन को देर से और धीमी गती से पचाने के कारण मोटे और रोगियों में अब पच तीन घंटे से अधिक समय तक रह सकती है, अकसर आपने देखा होगा कि जब भी पेट में दर्ध होता है, तो किसी भी काम में ध्यान नहीं लगता है, मन विचैन सा रहता है, इस दर्ध से निजात पाने के लिए कई लोग दवाईयों का सहरा लेते हैं, इसी को ध्यान में रखते हुए, एकसिको आयरविदा लेकर आया है, इन इलेविन दे जूट, एकसिको इन इलेविन डे ड दर्द और गैस्ट्रिक परिशानी में त्वरित कारिवाई ही राहत देते हैं। जीरा या बी परसीकर्म का गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल विकारों के उपचार में इसके सिद्ध प्रभाव हैं। और इसका प्योग, इस्त्री रोग, एंटी कॉन्वलेंट्स, एंटी हेलमिटिंग, एंटी अस्तमा और डिस्पेनिया के रूप में किया जाता है। कहा जाता है कि सौफ या फॉनिकुलम बल्गूर्ड, पॉलिफैनल्स और फ्लेवोनोइट्स की उच्च सामगरी के कारण पाले गुण पाए जाते हैं। एजवाइन या ट्रेचिस, मर्न, कॉप्टिकम, गैस्ट्रिक, एसिट के स्त्राव को बढ़ाता है, जो भोजन के पारगमन के समय को और कम करता है और पाचन इंजाइमों की गतिवीधियों को भी बढ़ाता है और पित्ते एसिट के उच्च स्त्राव का कारण बढ़ता है। आमला या फिलेंधर्स एंबली का एक अनूठा फल है जिसमें एंटी इंप्लेमेटरी और एंटी ऑक्सिडेंट गुण की असाधारन विशेशताएं होती हैं। दालचीनी या सिनोममवर्ड में में मेथनॉलिक प्रभावी एक्स्ट्रेक् इसे बना है और इसे खाने से पहले या बाद में नियमित रूप से एक पाउच को समान्य और ठंडे पानी में घोल कर पीना है। यह शरीर में एसिट को तुरंद संतुलित करता है, पाचिन को असान बनाता है, दिन भर की ठकान और चिंताओं से आराम मिलता है। एक्सिको आरवेदा keeps you healthy, धन्यवाद!